Kaise हो आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे और मज़े में होंगे। और welcome है आप सभी का आज की इस वीडियो में। बात करेंगे मार्केट की सिचुएशन के बारे में और क्या अपडेट्स हैं वो भी बात करेंगे। अगर आप bitcoin को देखेंगे तो bitcoin अभी फ़िलहाल टिका हुआ है तीस हज़ार चार सौ के लेवल पे, है ना। कल है संडे और कुछ ही यहाँ पे टाइम रह चुका है वीकली क्लोजिंग को। वीकली क्लोजिंग्स बहुत मैटर करती हैं मार्केट के लिए, bitcoin के लिए, कि bitcoin अपनी जो वीकली क्लोजिंग है वो हमको कहाँ देता है इस वीक की। अगर आप देखोगे यहाँ पे वीकली क्लोजिंग जो आप देख पा रहे हो इस टाइम पे आ, अभी हुई नहीं है, ठीक है, होने वाली है जल्दी। अगर bitcoin इन्हीं लेवल्स पे अगर हमको वीकली क्लोजिंग देता है तीस हज़ार से ऊपर तो अगला वीक अच्छा हो सकता है। लेकिन अगर थोड़ा सा मामला कल गड़बड़ हुआ, नीचे आया bitcoin, तो थोड़ी सिचुएशन जो है, ज़रूरी नहीं है कि बत्तीस हज़ार तैंतीस हज़ार जो थर्टी टू थर्टी थ्री के टारगेट हम लेके चल रहे हैं वहाँ जाने से पहले हो सकता है कि मार्केट में थोड़ा फ्लक्चुएशन आपको देखने को मिले और लिक्विडेशन वाला गेम भी देखने को मिले, तो उसके लिए भी तैयार रहिएगा। तो अब वीकली क्लोजिंग का टाइम नज़दीक आ रहा है तो यहाँ पे उसके लिए तैयार रहिएगा। वीकली क्लोजिंग बहुत ज़रूरी है, वही डिसाइड करेगी कि नेक्स्ट वीक bitcoin के लिए कैसा हो सकता है ना। तो इसीलिए वीकली क्लोजिंग बहुत ज़रूरी है। जो भी क्लोजिंग होगी हम आपके साथ ज़रूर शेयर करेंगे। अभी फ़िलहाल bitcoin के लेवल तीस हज़ार तीन सौ चार सौ पे टिके हुए हैं। हो सकता है थोड़ा सा लेवल फिर से आपको नीचे देखने को मिले, क्योंकि ट्वेंटी नाइन तक हम होके आए कल और उसके बाद चौबीस घंटे हो चुके हैं, तीस हज़ार पे टिका हुआ है, तो थोड़ा लेवल नीचे जा सकता है जैसे जैसे वीकली क्लोजिंग का टाइम नज़दीक आएगा। तो सबसे पहली अपडेट, कहीं ना कहीं इसको आप मोटिवेशन की तरह भी लेके चल सकते हैं, ठीक है। अगर आप देखोगे वेल्स मार्केट के अंदर बहुत सारी हैं जिनके पास अच्छा पैसा है और अच्छा प्रॉफिट वो बनाती हैं, मिलियन डॉलर्स वाला खेल जो है वो खेलती हैं। Trader who made over three million dollar on Polygon since July long on rival Ethereum layer two project. अगर हम कुछ डेटा यहाँ पे देखेंगे, अगर आप ये डेटा देखोगे स्मार्ट वेल, तो यहाँ पे जो action of the crypto whale are worth monitoring as his profit exceed seven point three million dollar. अब मिलियंस ऑफ डॉलर के प्रॉफिट यहाँ पे बनाए हैं। अगर आप देखो ये इस वेल का एड्रेस है और इस वेल ने क्या क्या किया है, क्या क्या ख़रीदा है, क्या क्या बेचा है, सब डिटेल आपको मिल जाएंगी। Buying amount, buying cost, buying price, selling amount, selling value, selling price और प्रॉफिट्स भी आप देख सकते हो यहाँ पे मिलियंस ऑफ डॉलर के प्रॉफिट्स भी वेल ने बुक कर रखे हैं। और ये सारे अगर आप देखो, एक तो मैजिक कॉइन के अंदर आप अच्छा खासा है, दूसरा ए आर बी आर्बिट्रम अगर आप देखोगे पिछले दो कल कल काफ़ी अच्छा पंप हुआ है आर्बिट्रम, है ना। दो दिन में अगर हम पिछले दो दिन का खेल देखें, एजिक्स कॉइन जो ऑलमोस्ट पूरा बम्पर रिटर्न बना के दिया है। तो किस तरह से वेल मोटा पैसा डालती हैं और उससे भी डबल करके निकाल लेती हैं, है ना। I know आप इन्वेस्टमेंट करते हो, वेल्स के लिए जो खेल होता है वो अलग तरह से होता है, ठीक है। आप आप वेल नहीं हो, लेकिन वेल बनने की आपको कोशिश करनी चाहिए, है ना। कुछ मुश्किल नहीं होता है, बस थोड़ा सा जो यहाँ पे है आपका रिसर्च लगता है और कुछ नहीं लगता। मैं ये नहीं कह रहा आप अभी से बड़े बड़े खेल खेलो, नहीं, छोटे छोटे खेल खेलो, है ना, लेकिन उस छोटे छोटे खेल में खेल में आप प्रॉफिट्स बुक करो, ये सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। तो वेल्स किस तरह से मोटा पैसा मार्केट से बना रही हैं, आगे भी बनाने वाली हैं, है ना। अगला बुल रन आएगा वेल्स, क्योंकि वेल्स का ही पैसा है मार्केट के अंदर और इंस्टीट्यूशंस हैं और बस। तो रिसर्च कीजिए, मार्केट बहुत रिस्की है। जो भी कॉइन ख़रीद रहे हैं, सेल कर रहे हैं, बाय कर रहे हैं, हमेशा अपनी रिसर्च के साथ कीजिए। नेक्स्ट हम बात करेंगे बेबी डॉज कॉइन के जलवों के बारे में। जी हाँ, इस टाइम पे जलवे दिख रहे हैं। जैसे ही लिस्टिंग का अपडेट आया कि टॉप फाइव में से एक एक्सचेंज के ऊपर लिस्ट होने वाला है, तो यहाँ पे जलवे दिख रहे हैं, है ना। प्राइस पे भी दिख रहे हैं और साथ के साथ बर्निंग भी यहाँ पे हो रही है। ओवर थर्टी एट ट्रिलियन अगर आप देखोगे, worth an estimate one lakh thirty thousand dollar worth of baby dogecoin. यानी अगर आप देखो पिछले चौबीस घंटे में बर्न पोर्टल की हम बात कर रहे थे, पिछले चौबीस घंटे में thirty eight trillion baby dogecoin burn हुए हैं बर्न पोर्टल के जरिए। इसके अलावा बेबी डॉज कॉइन के जलवे आप यहाँ पे देखोगे, baby doge enter the top hundred crypto globally joining Shib and Doge. Top hundred में तो फरवरी में ही एंट्री कर ली थी floki inu के साथ साथ, है ना। फिर से प्राइस बढ़ रहे हैं ट्वेंटी थ्री परसेंट आज भी ग्रीन में बेबी डॉज कॉइन बना हुआ है। यही एक रिजल्ट जो आप रैंक देखोगे वो सौ से नीचे आ चुकी है, टॉप हंड्रेड में आ चुका है। ये अपने आप में एक बहुत बड़ी बात है बेबी डॉज कॉइन के लिए, है ना। किसी क्रिप्टो का टॉप हंड्रेड में आना वो एक बहुत बड़े मायने होते हैं। तो नेक्स्ट हम बात करेंगे आज के कुछ Top Gainers कौन से चल रहे हैं। अगर आप देखोगे वो नेटवर्क की अगर मैं बात कर लूँ, पिछले तीन चार दिनों से लगातार कंटिन्यू इसके प्राइस में सर्ज हमको देखने को मिल रहा है। 0.23, 25, 26, 28, अब 0.32 पे आ चुका है प्राइस। 86 पे इसकी रैंक हो चुकी है। 22% प्राइस फिर से बढ़ गए हैं पिछले 24 घंटे में। आर्बिट्रम चल रहा है 1.73 डॉलर। दो तीन दिन पहले की बात करें तो 1.3 डॉलर के राउंड था ये, 1.2, 1.3, आज 1.7 डॉलर पे आ चुका है। तो कॉइन्स अच्छे खासे टॉप 100 के यहाँ पे जलवे दिखा रहे हैं। ओके बी कॉइन चल रहा है 15%, ऑसिस नेटवर्क रोज चल रहा है सब 14%, D Y D X optimism भी 9% है, फ्रैक्स शेयर भी है, जी एम एक्स भी है और द ग्राफ भी है। तो ये है आज के Top Gainers जो अच्छा प्रॉफिट दे रहे हैं अपने होल्डर्स को। नेक्स्ट हम बात करेंगे, आपको पता है अभी रिसेंटली फ्लॉकी सीईओ आपने देखा होगा, सत, बहुत अच्छा प्राइस सर्ज हुआ उसका, पाँच सौ, छः सौ, सात सौ परसेंट तक। उसके बाद डॉज सीईओ था एक क्रिप्टो, वो भी अच्छा सर्ज हुआ था। ये सभी नए क्रिप्टो हैं, इन्वेस्टमेंट के लिए कोई भी यहाँ पे कोई भी एडवाइस नहीं है, क्योंकि नए क्रिप्टो आप बहुत रिसर्च के साथ इन्वेस्ट कीजिए, क्योंकि बहुत सारे स्कैम टोकन्स भी होते हैं। लेकिन एक तरह से जो है फ्लोकी सीईओ पंप क्या हुआ, सारे कॉइन्स के सीईओ आ गए। फ्लोकी का सीईओ फ्लोकी सीईओ हो गया है ना, डॉज सीईओ ऑलरेडी बढ़ा। इसके अलावा अगर आप देखोगे पिछले 24 घंटे में shiba सीईओ भी दो सौ पिचासी, जी हाँ 200 पूरा 300% ऊपर चल रहा है shiba सीईओ। और इसके अलावा बेबी डॉज का भी सीईओ आ चुका है मार्केट के अंदर। तो सभी के सीईओ आ चुके हैं और वो यहाँ पे जलवे दिखा रहे हैं। और 150% बेबी डॉज सीईओ भी बढ़ चुका है। कोई भी एडवाइस नहीं है, लेने से पहले अपनी रिसर्च कीजिएगा अच्छी तरह, ठीक है। अगर आप कहेंगे इन सीईओ वाले कॉइन्स पे एक वीडियो आया जाए तो हम आपके साथ ज़रूर शेयर करेंगे, ठीक है। कमेंट कीजिएगा और वीडियो पसंद आया लाइक शेयर कमेंट कीजिए। कोई भी क्वेश्चन कोई भी सवाल है पूछ सकते हैं। किसी भी क्रिप्टो में इन्वेस्ट कर रहे हैं हमेशा अपनी रिसर्च करें, वो बेहद ज़रूरी होती है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।